लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे मसूरों के रंग में बदलाओं क्यूं हो जाता है यह मेल फिमेल बच्चे सबी के लिए है तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो मसूरों में दर्द होने के कई कारण हो सकते हैं मसूरे या दात में दर्द होने पर आपको कुछ भी चीजें खाने में परिशानी होती है दरसल खाने के दोरान मसूनों पर दबाव पड़ता है जिसकी वज़े से पहले से सुजन वाले मसूनों में तेज दर्द होने लगता है मसूनों का दर्द कई बार इतना अधिक होता है कि इसके कारण ब्यक्ति को पानी पीने में भी दर्द मैसूस हो सकता है इस समसे से बचने के लिए कई घरेली उपाये हैं जिसे काफी हद तक मसूरों के दर्द को दूर किया जा सकता है आपके दातों और मसूरों में परिशानी से पहले ही कई तरह के संकित दिखाई दिएते हैं जिसमें मसूरों के रंग का बदलना भी सामिल है मसूरों के रंग में बदल्लाओं के क्या कारण होते हैं यद मसूरों का रंग बदलता है तो विबिन बीमारियों के संकेत हो सकते हैं यह सबसे आम समझ से एह है कि मसूरे कालिप पढ़ने से आप अपना अपना नेचुली रंग खो देते हैं एनेमिया की बज़े से मसूरों का रंग पीला हो जाता है एनेमिया के कारण मसूरे आसमाने रूप से पीले हो सकते हैं इस इस्तिती में मसूरे ना तो सफेद और ना ही गुलावी रहते हैं हिमोगलोमन की कमी के कारण मसूरों का रंग हलका पीले रंग का हो जाता है सुजन की बाज़े से मसूड nya लालनके होना मसूडब का लालनक दिखाई करता है कई बार बरुसकी बाज़े से एक बार्टम्सराय कारण मसूडों में सुजन आ सकती है । ऐसे में मसूड Breath सामंने से ज़्यादा लालनके दिखाई देने लगते। मसूनों पर निले धब्बे नसों में होने वाली समस्याओं की ओर संकित करता है कुछ दबाएं मसूनों का रंग भी बदल सकती है कुछ ऐसी दबाएं होती हैं जिनके अंदर कुछ मेटल का उपयोग किया जाता है इन दमाओं के उप्योग से मसूडों का रंग बदलने की सभामना बढ़ जाते हैं दुम्रपान की बज़े से मसूडों के किनारे में बुलाकार में घाओ होने बाग पीले रंग के मसूडे होने डगते हैं इसके कराण कुछ लोग भी मसूरे पूरे भूरे बाकाले हो जाते हैं मसूरों के रंग को बदलने के सही कराण का पता डॉक्टर उन करणों को दूर करने का पिर्यास करते हैं इसके इलाज में डॉक्टर मरीज को लाइफश्टैर में बदलाओ की सला देते हैं इसके अलबा मरीज को घरे लो उपाय करने के लिए भी कहा जा सकता है मसूलों पर दातों की समस्याओं को दूर करने के लिए दबाओं के अलाबा लॉंग के तेल का इस्तिमाल किया जा सकता है इसमें मसूलों की सूजन को ठीक करने में मदद मिलती है मसूड़ों में दर्ध सूजन बग्गाव को ठीक करने के लिए मरीज को कुछ दबाएं कुल्ला करने के लिए लिपकिट दबाएं दी जाती है तो यह था हमारा आज का वीडियो मुझे अमीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा धन्माल